इस वक्त मौजूद है हम राबड़ी आवास पर और जिस तरह से लगातार तीन दिनों से बैठक चल रही है, इसको कह लें कि मैराथन बैठक, सरकार गिराने की बात Tejashwi Yadav ने कही है। दो से तीन महीने में सरकार गिर जाएगी या अपने विधानसभा क्षेत्र राघोपुर में Tejashwi Yadav ने कहा है। हमारे साथ राजद के विधायक हैं, उनसे जानते हैं कि आखिर ये तीन दिनों से लगातार बैठक चल किस बात की रही है, आखिर बैठक में क्या कुछ हो रहा है।
देखिए, बैठक में हम लोगों का तीन दिन से बैठक जो चल रहा है, चाहे वो विधायक दल का बैठक हो, चाहे विधायकों का और प्रतिनिधियों जो हमारा उम्मीदवार लड़ा था उस सब का बैठक हुआ। आज जो है सो ए, हमारे पार्टी के अध्यक्ष और महासचिव का बैठक हुआ। ये सब बैठक हमारा संगठन मजबूत करने के लिए हो रहा है और इसके आधार पर हम लोग जो है सो 25 तारीख को जो हम लोगों का जो 5 जुलाई को जो रजत जयंती पच्चीस पच्चीसवां जो है सो दिवस मनाने जा रहे हैं। हम लोग 25 का जब कोई व्यक्ति होता है तो युवा होता है और हम लोग युवा वर्ग में प्रवेश किए हैं राजद के पच्चीसवां वर्ष रजत जयंती के उपलक्ष्य में।
एक सवाल है कि लालू प्रसाद यादव होंगे या नहीं, यह लगातार सवाल खड़ा हो रहा है। अब कहा जा रहा है कि लालू प्रसाद यादव वर्चुअल माध्यम से जुड़ेंगे, क्या लालू प्रसाद यादव patna आएंगे?
ऐसे तो हमारा रैली ही वर्चुअल होने जा रहा है और वह हमारा बैठक भी वर्चुअल होगा। रजत जयंती भी हम लोग वर्चुअल मनाने जा रहे हैं और हर राजद के कार्यकर्ता के घर घर तक हमारा संदेश पहुंचे, इसके लेकर जो है सो हम लोग वर्चुअल करा रहे हैं और प्रखंड स्तर पर कुछ लोग जुट कर वहाँ से भी वर्चुअल होगा और हमारे शोषित उपेक्षित दलित पिछड़ा अकलियत और स्वर्ण गरीबों के मसीहा और जो है सो जगाने वाले, आवाज़ देने वाले अगर लालू यादव जी के भी आने के संभावना है और हो सकता है कि पाँच तारीख को हमारे माननीय नेता हम लोगों के समक्ष उपस्थित रहे।
Tejashwi Yadav बार बार कह रहे हैं कि दो से तीन महीनों में सरकार गिर जाएगी, कैसे गिर जाएगी? मुकेश सहनी भी कह रहे हैं कि हम कहीं नहीं जा रहे हैं, जीतन राम मांझी भी कह रहे हैं हम कहीं नहीं जा रहे हैं, तो आखिर कैसे सरकार गिरेगी?
देखिए, जो इनका चाल चलन है इस सरकार का और जिस प्रकार से उपेक्षा हो रहा है उनके विधायकों का, चाहे वो भाजपा का विधायक हो चाहे JDU का विधायक हो, और जिस प्रकार से उनका कोई काम इस कोरोना काल में नहीं हुआ, कोई उनका विकास के काम नहीं हुआ, इसके लेकर बहुत क्षुब्ध हैं और वो लोग भी, हम लोग तोड़ फोड़ नहीं कर रहे हैं। जिस प्रकार से ये लोग जो है सो तोड़ फोड़ करने के काम किए, जिस प्रकार से इन्होंने तोड़ फोड़ करके हमारे जो है सो एलजेपी को तोड़ने के काम किए, आज जो है सो हम लोग वैसा तोड़ फोड़ नहीं करने जा रहे हैं। तोड़ फोड़ करने का काम उनका है, वो अपने आप टूटेगा और जब टूटेगा तो सरकार बनेगी, अच्छा चुनाव होगा, हम लोग तो चुनाव में जाने के लिए तैयार हैं।
जी, ये थे हमारे साथ राजद के विधायक, जिन्होंने Tejashwi Yadav को लेकर जिस तरह से राजद के प्रवक्ता का बयान था उस पर इन्होंने कटाक्ष किया और साथ ही साथ bihar में लगातार जो है वो बैठक कर रहे हैं Tejashwi Yadav. अब देखने वाली बात यह होगी कि सरकार कैसे गिरती है, ये देखना दिलचस्प होगा कि आखिर Tejashwi Yadav जो कह रहे हैं, अपने विधायकों से बात कर रहे हैं और लगातार अपने जनता को भी यह कहा है, तो देखने वाली बात होगी कि आने वाले दो से तीन महीनों में आखिर Tejashwi Yadav ने ये बात क्या कुछ समझ कर कहा है, ये तो वक्त बताएगा। और भी अपडेट्स देंगे News4Nation के साथ। नमस्कार।